मैगी का ये ओट्स नूडल का नंबर आ रहा है आप ये सोचे होंगे कि मैने मैदे वाले मैगी का नंबर पहले क्यों नहीं बोला वो आपको इनके comparison वीडियो में पता चल जाएगा और अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे description box में डाला हुआ है आप प्लीज ये वीडियो देखें ओट्स वाले में जो सबसे बुरी बात मुझे ये लगी है कि इसमें बड़ा बड़ा यहां ओट्स तो डाला गया है बट इसमें बस 40% ही ओट्स इस्तमाल किया गया है बाकी जो 60% है वो मैदा इस्तमाल किया गया है अगर आप खाइबर कंटेंट भी देखते हैं तो इसमें बस 4 ग्राम फाइबर है जादा कोई डिफरेंस नहीं है अगर आप तेल की मातरा देखते हैं तो वह भी 17 ग्राम ixtamal किया गया है उसमें सेस्टुरेट ग्राम से जाधा है सोडियम की मात्रा भी 1200 mg से जादा है तो मुझे तो नहीं लग रहा कि इसमें कुछ ऐसी बहुत आउटस्टेंडिंग चीज है जो आप अपने बच्चों को डेली दे सकते हैं साथी साथ इसमें यह बहुत सारे food additives मिलाए गये हैं ताकि इस food को टेस्टी बनाया जा सके बट मुझे इसमें एक अच्छी बात यह लगी है कि इसमें बहुत सारे nutritive values दिये गये हैं ताकि आप अपने आप से ही जज कर सकते हैं कि आपको चाहिए कि नहीं चाहिए प्लस यह iron fortified किया गया यानि कि इस product में उपर सा iron मिलाया गया है ताकि आपको कुछ तो nutrition मिल रहा है इ इस पूरे picture में बाकी occasionally अगर आपको खाना है तो यह oats वाला खा सकते हैं बट occasionally खाए डेली ना खाए